गाइस ये आई कोडर ब्लॉग जो है काफ़ी आगे तक अब जा चुका है और आई कोडर ब्लॉग में हम अभी करने क्या वाले हैं कि इसको कंटिन्यू करेंगे और कंटिन्यू करते हुए हम यहाँ पर देखेंगे कि किस तरह से हमने जो अपना TinyMCE Editor बनाया था, अगर आप लोगों को याद नहीं है, हमने लाइव सर्वर भी इंस्टॉल किया था और मैंने आप लोगों को दिखाया था कि ये जो TinyMCE है इसको बड़े आराम से आप लोग यूज़ कर सकते हो रिच टेक्स्ट एडिटिंग के लिए। और अभी इसको हम क्या करेंगे कि अपने आ, अपने ब्लॉग में जो है इंटीग्रेट करेंगे ताकि हम बड़े आराम से आराम से एडिटिंग करना चाहता हूँ। मान लो मैं इस तरह से बहुत ही आराम से एडिटिंग करना चाहता हूँ तो मैं इस TinyMCE को आ, देखो प्रीव्यू वगैरह सब कुछ देख सकता हूँ। मैं मैं इसको इंटीग्रेट करूँगा जेंगो के साथ। तो कैसे हम इंटीग्रेट करेंगे, तो अगर आप लोगों को याद हो जल्दी से मैं Python manage dot P Y run server लिख रखा है मैंने ऑलरेडी। अगर आप लोगों को ब्लॉग याद हो तो ये देखो हमारा ब्लॉग कुछ ऐसा दिखता है, ठीक है। और मैंने यहाँ पर ऑलरेडी जो है क्या किया, लॉगिन कर लेता हूँ। हैरी हैरी गुड, लॉगिन हो गया। ब्लॉग कंटिन्यू, कमेंट्स दिखा रहा है, बढ़िया। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा कि स्लैश एडमिन पर जाऊँगा और स्लैश एडमिन पर जाने के बाद वो मेरा कौन सा मॉडल है जिसमें मैं एडिटिंग करना चाहता हूँ, वो मेरा पोस्ट्स मॉडल है। ये वो मॉडल है जहाँ पर मैं देखना चाहता हूँ। यानी कि अगर मुझे कंटेंट की जगह किसी तरह से ये दिख गया कि आ, मतलब मैं बेसिकली ये चाहता हूँ कि मेरा जो कंटेंट वाला पार्ट है, ये वाला मेरा बॉक्स है, वो किसी तरह से यहाँ पर मुझे TinyMCE मिल जाए और यहाँ मुझे TinyMCE मिल गया तो बस मेरे मज़े ही मज़े हैं, ठीक है। तो यहाँ TinyMCE मुझे किस तरह से मिल सकता है, देखो उसके दो तरीके हैं। एक तो या तो मुझे किसी तरह से इस टेम्पलेट को एडिट करने को मिल जाए, ये वाली जो टेम्पलेट है, ये टेम्पलेट कैसे एडिट करेंगे, चलो उसकी टेंशन छोड़ देते हैं, ये तो पहली चीज़ हो गई। एक दूसरी चीज़ जो हम कर सकते हैं इस चीज़ को अचीव करने के लिए वो ये है कि हम यहाँ पर इस पर्टिकुलर पेज में अगर JavaScript इंजेक्ट कर दें, मैं यहाँ पर कंसोल के थ्रू इंजेक्ट करने की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ कि Django के थ्रू अगर हम कोई JavaScript इंजेक्ट कर दें तो हम इजीली इसको टारगेट कर सकते हैं, इस वाले बॉक्स को। हम लोग कुछ ऐसा कर सकते हैं, हम कहेंगे कि यार देखो ऐसा है कि जो टेक्स्ट एरिया है जिसकी ID is equal to I D underscore content है, वहाँ पर क्या करो कि वहाँ पर TinyMCE लगा दो, ठीक है। तो अगर हम कुछ ऐसा कर लें तब शायद हमारा काम बन सकता है। तो TinyMCE जो मैंने आप लोगों को यहाँ पर बताया अभी, इसका जो कोड था TinyMCE का, तो यहाँ पर अगर हम लोग अगर मैं आप लोगों को दिखाऊँ ये TinyMCE, तो सबसे पहले तो मुझे जो स्क्रिप्ट है इसको इंपोर्ट करना पड़ेगा, तो इसको मैं जल्दी से इंपोर्ट कर लेता हूँ यहाँ पर। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, JavaScript बनाऊँगा। और देखो JavaScript में क्या बना रहा हूँ, थोड़ा सा एडवांस स्टफ कर रहा हूँ, लेकिन करें भी क्या यार, इसके अलावा कोई चारा भी नहीं है, ठीक है। तो मैं डॉक्यूमेंट डॉट क्रिएट एलिमेंट कर रहा हूँ। मैं मैंने इसको एडवांस इसलिए बोला, अब आप में से कई लोग बोलोगे यार ये तो सिंपल है, मैं एडवांस उस इंसान के लिए बोल रहा हूँ जिसको JavaScript ज़्यादा नहीं आती है, ठीक है। और जिसको आती भी है ना, आ, जिसको आती है उसके लिए तो ठीक है, लेकिन जिसने ज़्यादा JavaScript नहीं लिखी है लाइफ में, आ, मैं उसके लिए बात कर रहा हूँ। तो मैं कहूँगा script dot type is equal to text slash JavaScript. JavaScript का स्मॉल होता है या कैपिटल होता है, I don't know, देखना पड़ेगा एक बार।
जो टाइप लिखते हैं उसमें हमारा जो टाइप होता है वो लिखने की ज़रूरत नहीं है वैसे, बट अगेन, स्मॉल ही होता है as long as I can remember. मुझे नहीं लगता कोई प्रॉब्लम आएगी इससे। ये किया मैंने, मैं क्या करूँगा, लिखूँगा script dot S R C is equal to, और मैं इसको कॉपी कर लूँगा, जो TinyMCE की स्क्रिप्ट है सी डी एन पर। सी डी एन मतलब होता है कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क। इसकी एस आर सी मैंने ये बना दी। अब मैं कहूँगा document dot head dot append child, yes append child, और मैं कहूँगा कि ये जो स्क्रिप्ट टैग है वो अपेंड कर दो। और ये करने के बाद मैंने ये जो स्क्रिप्ट टैग है वो घुसा दिया है और इंजेक्ट कर दिया है यहाँ पर। तो एक काम करता हूँ कि ये जो मैंने कोड लिखा हुआ है ना, इसको मैं एक JavaScript फाइल बनाता हूँ स्टैटिक में। आई रिपीट, स्टैटिक में बना रहा हूँ मैं JavaScript फाइल, और उसका नाम मैं रखूँगा यहाँ पर tiny dot J S या फिर tiny inject dot J S, ठीक है। इसको मैंने यहाँ पर पेस्ट किया और ये जो फालतू चीज़ें हैं उनको मैं हटा रहा हूँ। एक मिनट दो मुझे। यहाँ पर ये किया मैंने, ये हटाया, script dot S R C is equal to ये चाहिए, ये नहीं चाहिए, बढ़िया, अभी सब कुछ सेट है, ठीक है, बढ़िया। अभी यहाँ पर हमें क्या करना है, अगर ये मैं पूरा का पूरा ऐसे ही कॉपी करके वापस रन करूँ तो जस्ट चेकिंग की कुछ एरर तो नहीं आ रहा, नहीं आ रहा, मैंने इंजेक्ट कर दिया। अब मैं यहाँ पर TinyMCE अगर लिखूँ तो यहाँ पर देखो ये चल रहा है, ठीक है, यानी कि TinyMCE मेरे पास आ चुका है। यानी कि जो मैंने काम पहले किया था यहाँ पर, यानी कि जो स्क्रिप्ट है इसको मैं उठाकर कॉपी करके पेस्ट कर सकता हूँ यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ पर जो मैंने सेलेक्टर यूज़ किया है, मैं I D is equal I D underscore content जो कि इसकी I D है उसको मैं यूज़ करूँगा, एंटर मारूंगा और ये देखो यहाँ पर आ गया, ये ये देखो आ गया। वाओ इट लुक्स गुड यार, मज़ा आ रहा है, अब आ रहा है मज़ा भाई, अब आ रहा है मज़ा। तो देखो यार आप लोग यहाँ पर क्या हुआ कि मैंने this is a new post किया और this is a new post करने के बाद यहाँ पर मान लो मैंने लिख दिया D F D F D F, इसको मान लो कर दिया मैंने बोल्ड, और मैं इसको सेव जब करूँगा और जाऊँगा वापस यहाँ पर तो ये देखो यहाँ पर कंटेंट में ये आ गया है, देखा। तो यहाँ पर क्या हुआ कि मेरा काम जो है वो ऑलमोस्ट डन है, बस मुझे यहाँ पर ये JavaScript इंजेक्ट कर देनी है किसी तरह से। तो जो मैंने यहाँ पर ये कॉपी किया है इसको मैं अपनी इस JavaScript में भी लिखता हूँ, ठीक है। और बाकी ये जो इसका एक्सप्लेनेशन है वो मैंने आपको अपने पिछले वीडियो में बता रखा है, तो मैं इसको ज़्यादा डिग डाउन नहीं करूँगा। और यहाँ पर मैं I D underscore content लिख देता हूँ। और अब बस मैं ये चाहता हूँ कि किसी तरह से ये JavaScript मेरी इंजेक्ट हो जाए। कहाँ पर इंजेक्ट हो जाए? मेरी उस पेज में। उसकी टैक्टिक बताता हूँ आपको क्या है, और बहुत ही सिंपल सी चीज़ है। सिंपल सी चीज़ ये है कि आपको जाना है अपनी ब्लॉग ऐप में, उस ऐप में जाना है जहाँ पर इंजेक्शन आप लोग देना चाहते हो। तो हमें इंजेक्शन देना है JavaScript का अपने किस मॉडल को, हमें देना है अपने पोस्ट मॉडल को। तो हम जाएंगे इसके एडमिन में। एडमिन में जाने के बाद हम लोग क्या करेंगे, क्लास लिखेंगे। हम क्लास लिखेंगे, हम कहेंगे कॉन्टैक्ट एडमिन, ठीक है। कॉन्टैक्ट एडमिन नहीं, सॉरी, कौन सा एडमिन, पोस्ट एडमिन, ठीक है, क्योंकि हम पोस्ट में इसको इंजेक्ट करना चाहते हैं।
और यहाँ पर लिखूँगा मैं admin dot model admin correct और यहाँ पर मैं एक क्लास मीडिया लगाऊंगा और यहाँ पर जस्ट मुझे क्या कर देना है, जो भी जेएस मुझे इंजेक्ट करनी है मुझे उस जेएस फाइल का नाम डाल देना है। स्टैटिक में से अपने आप ले लेगा, स्टैटिक में से अपने आप वो ले लेगा। Tiny inject dot J S मैंने यहाँ पर डाल दिया है और ये tiny inject dot J S मेरी वहाँ पर ऑटोमेटिकली इंजेक्ट हो जाएगी। लेकिन लेकिन यहाँ पर इसको मैं सेव करता हूँ, चलो अभी के लिए इसको मैं सेव करता हूँ, ज़्यादा मैं आगे नहीं बढ़ूँगा, और इसको रिलोड करूँगा। और मैंने इसको रिलोड किया तो कुछ एरर आया क्या? नहीं, कुछ एरर नहीं आया। तो ब्लॉग पोस्ट थ्री चेंज, यहाँ पर ये जो स्क्रिप्ट है लगता है लोड नहीं हुई। तो यहाँ पर मैं ये देख रहा हूँ बस कि क्या प्रॉब्लम आ रही है। मैंने पोस्ट एडमिन लिखा, मीडिया लिखा, जेएस ये लिखा और मैंने अपने मॉडल को रजिस्टर भी किया। अब यहाँ पर इसको काम कराने के लिए आपको ये जो पोस्ट वाला मॉडल है इसको यहाँ से हटाना होगा और उसके बाद एक डेकोरेटर लगाना पड़ेगा आपको और उसको यहाँ पर डालना होगा एडमिन रजिस्टर, और मैं यहाँ पर डाल दूंगा पोस्ट। तो मैंने क्या किया यहाँ पर आ, पोस्ट एडमिन को भी एक ही बार में एडिट कर लिया और उसी के साथ साथ मैंने यहाँ पर पोस्ट एडमिन को एक साथ एडिट करने के बाद यहाँ पर मैंने पोस्ट भी लिख दिया। अब यहाँ पर क्या हुआ ना, जब मैंने इसको बनाया फाइल को तो फॉर सम रीज़न ये मेरा आईएमजी वाले फोल्डर में चला गया, ठीक है। तो मैं इसको आईएमजी वाले फोल्डर से हटाकर इसको स्टैटिक में डालना चाहता हूँ, ठीक है। तो अगर मैं चाहूँ इसको स्टैटिक में डालना तो इसको मैं स्टैटिक में डालना चाहता हूँ। बेसिकली मैंने इसको साइड बाई साइड खोल दिया, इसको बंद कर देता हूँ। बेसिकली मैं इसको डालना चाहता हूँ स्टैटिक में और ये आ गया अभी स्टैटिक में, ठीक है। तो मैंने इसको ड्रैग करके स्टैटिक में डाल दिया है अभी, और अब मैं यहाँ पर इसको चेंज कर सकता हूँ इसका पाथ। बेसिकली मैंने इसको पहले आईएमजी में डाल दिया था, तो स्टैटिक से जो भी पाथ है इसका वो आपको देना है यहाँ पर। और इसको देख लो आप लोग, इसको रजिस्टर आपको पोस्ट वाले मॉडल को यहाँ पर ये डेकोरेटर लगा के करना है। ये डेकोरेटर का मतलब ये है कि आप रजिस्टर करने के साथ साथ अपने मॉडल में क्या चेंज कर रहे हो, उसके एडमिन को भी चेंज कर रहे हो। तो हमने एडमिन में एक JavaScript इंक्लूड करी है। सेव करता हूँ इसको। सेव करने के बाद अभी इसको रिलोड करूँगा और ये JavaScript जो है आ जानी चाहिए। रिलोड किया मैंने और यहाँ पर देखो ये कह रहा है tiny M C is not defined. तो ये देखो यहाँ पर एक गड़बड़ हो गई है, ये कह रहा है TinyMCE तो यार पता नहीं क्या है। अब ये बताइए एरर क्यों आया, मैं आपको ये बताता हूँ ये एरर क्यों आया। सबसे पहले देखो, जब हम ये चीज़ कर रहे हैं ना, जब हम स्क्रिप्ट टैग को बनाकर डाल रहे हैं, तब क्या हो रहा है कि इसमें लग रहा है टाइम, क्योंकि यार इंटरनेट कनेक्शन कोई हमारा एक लाख जी बी पी एस का तो है नहीं जो कि एकदम से ये ला के रख देगा यहाँ पर डॉक्यूमेंट। तो क्या हो रहा है कि इसको टाइम लग रहा है ये फाइल को फैच करने में, और जितनी देर में ये फैच कर पा रहा है उससे पहले पहले ये मेरा रन हो जा रहा है। तो मुझे यहाँ पर क्या करना है, मुझे कहना है कि भाई जब ये मेरी स्क्रिप्ट लोड हो जाए तब रन करो। तो मैं script dot on load is equal to मैं कुछ ऐसे लिखता हूँ फंक्शन। मैं कह रहा हूँ कि भाई जब मेरी ये स्क्रिप्ट लोड हो जाए तब ये फंक्शन रन कर दो जिसके अंदर ये TinyMCE वाली बात मैंने लिखी हुई है, ठीक है। मैंने ये किया, मैं राइट क्लिक करके यहाँ पे फॉर्मेट डॉक्यूमेंट कर रहा हूँ ताकि सब कुछ अच्छा अच्छा दिखे।
सेव किया मैंने और अभी काम कर जाना चाहिए मेरे हिसाब से। रिलोड करता हूँ और हाँ ये काम कर गया, ठीक है। चलो जी हमारा हो गया काम अभी। और अब हमें यहाँ पर करना क्या है कि यहाँ पर आराम से अपना पोस्ट हम लिख सकते हैं, अब हमें कोई नहीं रोक सकता है यहाँ पर पोस्ट लिखने से। तो मैं एक काम करता हूँ, लिखता हूँ this is my best post, और ये लिखने के बाद मैं यहाँ पर कर दूँगा इसको सेव, और सेव तो मेरा काम कर रहा है, this is my best post. और मैं यहाँ पर उसी के साथ साथ एक हेडिंग भी बना लेता हूँ, बेस्ट पोस्ट लिखा और इसको मैं हेडिंग बना लेता हूँ, हेडिंग टू, सेव किया मैंने। और यहाँ पर देखो अभी ये बेस्ट पोस्ट वापस से मुझे रिटेन होकर मिल रहा है। थोड़ा बड़ा होता तो शायद अच्छा लगता, तो वो भी हम कर लेंगे, वो तो अब छोटी बात रह गई है, मतलब उतनी बड़ी चीज़ रह नहीं गई है। वो जितने काम हमने अभी, जितनी समस्याएँ हल कर ली हैं उनके मुकाबले वो कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो चलो ज़रा ब्लॉग में चल के देखते हैं यार कि क्या सीन है, क्योंकि ब्लॉग नहीं देखेंगे तो कैसे काम चलेगा। तो चलो ब्लॉग में चलते हैं और देखते हैं वहाँ पर। By the way live server बंद कर देता हूँ, ये जो पोर्ट चला रखा है मैंने, मैं अब जेंगो यूज़ कर रहा हूँ। This is a new post, और वाह भाई वाह, देखो यहाँ पर best post, this is my best post. अब एक अच्छा सा पोस्ट लिखते हैं यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ पर अच्छा सा पोस्ट हम लिखेंगे जे क्वेरी के बारे में, जे क्वेरी, ठीक है। अभी एक एरर आया था मेरा डेफर्ड एक्सेप्शन करके, तो मैं उसके बारे में ही देख रहा था क्या दिक्कत आ रही है। यहाँ पर मैं क्या करूँगा, वाई what is jQuery लिखूँगा। देखो एक चीज़ दिखाता हूँ आप लोगों को, मैंने पेस्ट किया ना तो ये हेडिंग टू के रूप में ही पेस्ट हुआ। तो जब मैं कॉपी पेस्ट करता हूँ वहीं से तो ये फॉर्मेटिंग को जो है बड़े प्यार से रिटेन करता है, मुझे बहुत अच्छी लगती है ये बात इसकी। देखो मैंने इसको यहाँ पर पेस्ट किया और उसके बाद मान लो मैं जो इमेज है उसको यहाँ पर लेना चाहता हूँ, और इमेज कौन सा लेना चाहता हूँ, मान लो ये वाला लेना चाहता हूँ, ओपन, ये इमेज है क्या? नहीं इमेज नहीं है, मैं कोई इमेज ढूंढ रहा हूँ यहाँ पर, ये भी इमेज नहीं है, ये इमेज है। तो मैं यहाँ पर इस इमेज को नई टैब में खोलूँगा और इसका जो यूआरएल है वो यहाँ पर इसको दे दूँगा और मैं यहाँ पर सेव करूँगा तो ये देखो यहाँ पर आ गया है, ठीक है। अब मैं इसको सेंटर कर सकता हूँ, लेफ़्ट राइट कर सकता हूँ, बड़ा छोटा कर सकता हूँ। तो यहाँ पर देखो मैंने इसको ऐसे कर दिया और ये देखो ये किया मैंने, थोड़ा छोटा ही रखता हूँ इमेज को, और इसको मैं सेव करूँगा अगर तो ये सेव हो गया और ये देखो यहाँ पर ये इमेज भी आ गया। अब यहाँ पर ये एक दिक्कत आ रही है कि कमेंट ज़ीरो यहाँ पर चिपक गया है कुछ एच टी एम एल की वजह से। तो मुझे यहाँ पर शायद इस चीज़ को फिक्स करने के लिए जो ऊपर का कंटेंट है उसके डिव को यहाँ पर ऐसे करना पड़ेगा। अब देखो ये ओवरफ्लो कर जा रहा है, बेसिकली दिक्कत ये आ रही है बस। आ, मैंने यहाँ पर ये पैराग्राफ दिया और उसके बाद यहाँ पर इस पैराग्राफ के अंदर ये इमेज है, इसका स्टाइल जो है वो फ्लोट लेफ्ट हो रखा है, इसलिए फ्लोट इसमें यूज़ हो रहा है ना, इसलिए प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है। तो चलो कोई बात नहीं, इसको हम प्रॉब्लम को और भी तरीक़ों से सॉल्व कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं सॉल्व इस प्रॉब्लम को हम लोग, देखते जाओ क्या करता हूँ मैं भी यहाँ पर। हम्म, यहाँ पर देखो मैंने एंटर मारा, मैं एरो की से नीचे लेके जा रहा हूँ इसको, और यहाँ पर बेसिकली मैं उप्स, एक एंटर मार दूंगा नीचे यहाँ पर और मैं इसको सेव कर दूंगा। हाँ, दिस सॉल्व द प्रॉब्लम। तो इस तरह से प्रॉब्लम हम सॉल्व कर सकते हैं। TinyMCE बहुत कमाल की चीज़ है और आपको काफ़ी मज़ा आ जाएगा TinyMCE को यूज़ करके। देखो यहाँ पर इमेज भी लगा दी हमने, पोस्ट भी लिख दिया। अब यार आपको रोक कौन रहा है मुझे ये बताओ, आपको अच्छे अच्छे पोस्ट लिखने हैं सब कोई नहीं रोक सकता, ठीक है, याद रखना आप लोग। मैं यहाँ पर एक काम करता हूँ कि जेंगो की कोई इमेज लेकर आता हूँ, क्योंकि हम लोग जेंगो कर रहे हैं और यहाँ पर कोई अच्छी सी इमेज मुझे मिलेगी तो मैं उसको ले लूँगा। और मैं यहाँ पर करता क्या हूँ, जेंगो का जो मेन लोगो है उसी को ले लेता हूँ, open image in new tab, और इसका यहाँ पर यूआरएल मैंने कॉपी किया। और या फिर एक काम करता हूँ मैं यहाँ पर जेंगो का इमेज इन न्यू टैब, ये एक्चुअली में बेस सिक्सटी फोर पी एन जी आ रही है, तो अगर मैं इसको यहाँ पर लगाऊँ, मान लो मैं ये नहीं, मुझे अच्छा नहीं लग रहा ये इमेज, ठीक है, मैं इसको डिलीट करता हूँ और यहाँ पर सेव किया मैंने। और यहाँ पर देखो ये उप्स, सोर्स एडिट इमेज, और यहाँ पर क्या है, ये इंसर्ट एडिट लिंक है, तो मैंने लिंक कर दिया था गलती से, मुझे इमेज लगाना है, ठीक है। तो देखो यहाँ पर इमेज लग गया, सेव करूँगा इसको और ये देखो यहाँ पर अगर लग रहा है ये नीचे स्पेसेस एक्स्ट्रा आ गई हैं तो इनको हटा लो यहाँ से। बस मैंने तो इसलिए लगाई थी एक्स्ट्रा स्पेस क्योंकि वो फ्लोट यूज़ कर रहा था वहाँ पर और उससे थोड़ी सी दिक्कत आ जा रही थी, तो बस एक जो है आपकी स्पेस नीचे। तो यहाँ पर अब मैं सेव पे क्लिक करूँगा, इसको रिलोड करूँगा, नहीं नहीं जीमेल नहीं, इसको रिलोड करना है। और ये देखो यहाँ पर जेंगो आ गया है। इसका साइज़ वगैरह कम करना चाहते हो यहीं के यहीं आप लोग कर सकते हो। अब एक चीज़ मुझे खल जो रही है ना वो ये है कि मुझे थोड़ा सा इसको बड़ा करना है नीचे की तरफ को, ठीक है। तो वो भी वो भी बताता हूँ अभी मैं। इमेज को छोटा किया मैंने, सेव किया, प्रीव्यू देखा इसका, हाँ मुझे अच्छी लग रही है। तो मैं इस तरह से जो है यहाँ पर अपनी रिच टेक्स्ट एडिटिंग कर सकता हूँ। सेंटर में लाना चाहूँ अगर इमेज को वो भी मैं कर सकता हूँ। अगर कोई बड़ा इमेज है और उसमें you know मैं कुछ ऐसा करना चाहता हूँ कि उसको श्रिंक करके लगाना चाहता हूँ, सब कुछ आप कर सकते हो। रिच टेक्स्ट एडिटर आपके पास है, इमेजेस वगैरह यूज़ करते हुए आप काफ़ी तहलका मचा सकते हो यहाँ पर, ठीक है। सो आई होप कि ये चीज़ आप लोगों को समझ में आ गई होगी और रिच टेक्स्ट एडिटिंग अब आप लोग चालू कर दो। यहाँ पर मैं एक बात आप लोगों को बताना चाहता हूँ, हुआ क्या कि जब मैं ये ब्लॉग बना रहा था ना, बनाते के बीच में गलती से मेरा डिलीट हो गया पूरा आई कोडर ब्लॉग, पूरा आई कोडर ब्लॉग एकदम डिलीट हो गया और मैं हो गया परेशान। अब मैं सोच रहा हूँ कि आगे के ट्यूटोरियल में कैसे बनाऊँ, तो मैंने इतने सारे ट्यूटोरियल बना दिए थे। अब, अब इतना सारा मैंने काम किया है, उसका मैंने कोड भी शेयर नहीं किया था, मैं हो गया परेशान। मैंने रोहन दास को बोला कि यार ये ऐसे ऐसे हो गया, तो उसने रातों रात मुझे एक दो घंटे में ही पूरा का पूरा आई कोडर ब्लॉग लिख कर दिया, कमेंट्स के साथ, रिप्लाईज के साथ, सब कुछ यूज़र के साथ।
इतने कम टाइम में, इतने कम नोटिस में, जबकि उसके पास था भी नहीं कोड, उसने शुरू से लिखा। तो special shout out to him और उसकी वजह से ही मैं जो है यहाँ पर इसको ब्लॉग को बना पा रहा हूँ अभी आगे। नहीं तो मैं सोच रहा था कि एक पिन कर दूंगा कमेंट लास्ट वाले वीडियो में कि अभी ऐसे ऐसे डिलीट हो गया है और मैं कर नहीं पाऊँगा, क्योंकि इट बिकम्स डिफ़िकल्ट यार, मैं कैसे इसको वापस से लिखता, मुझे मेरा काफ़ी टाइम चला जाता, लेकिन वो टाइम जो मेरा जाता वो रोहन दास ने अपने सर लेकर उसको कंप्लीट किया। तो थैंक यू वेरी मच यार। और इस तरह का सपोर्ट जो है हमें एक दूसरे को करते रहना पड़ेगा, तभी आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर व्हाट इज़ जे क्वेरी ये करके हमने अच्छा रिच टेक्स्ट लिख दिया। आप इसकी और फंक्शनैलिटी यूज़ करो, कोई लिमिटेशन वगैरह लगता है आपको एक्सेप्ट ये, इसकी आप आईडी बना लेना, इसकी जाकर एपीआई की के लिए रजिस्टर कर लेना, वो नहीं आएगा नोटिस, ठीक है। एक चीज़ हम देखते हैं अभी यहाँ पर, और वो चीज़ ये है कि अगर यहाँ पर सीएसएस भी हम लोग ऐड कर देते तो कितना सही रहता, ठीक है। तो मैं सीएसएस कैसे ऐड करूँगा, मैं JavaScript से भी ऐड कर सकता हूँ बेसिकली सीएसएस को, लेकिन अभी के लिए मैं यहाँ पर आप लोगों को बताता हूँ, ये जो टेक्स्ट एरिया है इसको अगर मैं बढ़ाना चाहता हूँ, इसकी हाइट बढ़ाना चाहता हूँ टेक्स्ट, टेक्स्ट एरिया की, तो मैं इसको अगर बढ़ाऊँ यहाँ पर तो ये नहीं बढ़ रही है हाइट इसकी। मैं देख रहा हूँ यहाँ पर प्रॉब्लम क्या है, ये वाले डिव की हाइट मुझे बढ़ानी है क्या? अगर मैं इसकी हाइट को बढ़ाऊँ तो इसकी हाइट बढ़ जाएगी। आई थिंक हमने वहाँ पर TinyMCE में कुछ है एक सेटिंग जिसमें हम लोग हाइट बढ़ा सकते हैं इसकी टेक्स्ट एरिया की। मैं बस देख रहा हूँ इसको TinyMCE की डॉक्यूमेंटेशन में जाकर देखता हूँ, ठीक है। TinyMCE हाइट, और यहाँ पर देखो कि डॉट इनिट में आप हाइट दे सकते हो, बहुत बढ़िया। तो मैं डॉट इनिट के अंदर ही हाइट दे सकता हूँ, और ये सारी की सारी पहले सेलेक्टर यहाँ पर शायद मुझे पहले देना पड़ेगा और उसके बाद हाइट। उप्स, ये क्या हुआ, हाइट में मैं दे दूंगा 456, आई थिंक ये पिक्सल में ही होगी। यहाँ पर इसको रिलोड करूँगा और हाँ देखो अभी थोड़ा ये नीचे को हो गया है, इसको थोड़ा और मैं बढ़ा दूँ अगर तो ये 600 कर दूँ अगर 656 तो शायद ये थोड़ी और बड़ी हो जाए, ठीक है। तो रिलोड किया इसको मैंने तो 656 थोड़ी और बड़ी हो गई। आप अपने हिसाब से इसको एडजस्ट कर लेना, लेकिन मैं जब एडिटिंग कर रहा हूँ तो मैं थोड़ा इसको बड़ा ही देखना चाहूँगा क्योंकि यही मेरा मेन फोकस एरिया रहेगा। यहाँ से स्पेस अगर एक्स्ट्रा लग रही है तो आप हटा सकते हो और इसको सेव करके इसका प्रीव्यू अब ऐसा दिखेगा। तो आप लोग जो है जैसे आपको सही लगे वो करना, लेकिन रिच टेक्स्ट एडिटिंग आप लोगों की, रिच टेक्स्ट एडिटिंग आप लोगों की अच्छे से अभी हो जाइए, हो गई होगी आई होप। और कुछ भी अगर आप लोगों को लगता है तो मुझे बताओ यार, लेकिन मेरे हिसाब से ये ब्लॉग अभी ऑलमोस्ट कंप्लीशन पे आ चुका है। आप यहाँ पे बस पोस्ट डालते रहो। और एक चीज़ आप लोगों को दिखाना चाहूँगा, अगर मैं इसको इंस्पेक्ट करूँ तो ये जो इमेज है वो एक बेस 64 इमेज के रूप में स्टोर हुआ है, यानी कि वहीं के वहीं आपका ये इमेज स्टोर हो गया है और आपको ज़रूरत नहीं है एक अलग से फाइल को अपलोड करने की। लेकिन अगर आप फाइल अपलोड करना चाहते हो तो उसके लिए आप लोग को अलग से अपलोडर बनाना पड़ेगा, वो भी आप लोग कर सकते हो और इस तरह से JavaScript इंजेक्ट कर सकते हो, जैसे मैंने आप लोगों को करके दिखाई। सो आई होप कि ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा और आप लोगों ने जो है इसको बहुत अच्छी तरह से समझ लिया होगा कि किस तरह से हम लोग ये ब्लॉग बना सकते हैं और किस तरह से हम लोग यहाँ पर जो भी चीज़ें हम लोगों ने देखी वो सब हम कर सकते हैं। अगर आप लोगों ने जेंगो की प्लेलिस्ट एक्सेस नहीं करी है तो आप लोग ज़रूर कर लें। हंड्रेड वीडियो हम लोगों ने यहाँ पर कर दिया है पूरा। तो अगर आप लोगों ने ये वीडियो पूरा देखा है तो मुझे नीचे कमेंट में बताओ कि वीडियो पूरी देखी है और हंड्रेड वीडियो के लिए कॉन्ग्रेचुलेशंस। तो मुझे पता चलेगा कि यार आप पूरा वीडियो देख रहे हो और काफ़ी दिल से खुशी होती है, सही बताऊँ तो। और ऐसे कमेंट्स पढ़ के मैं सबको दिल ज़रूर देने वाला हूँ, ठीक है। तो इसीलिए अगर दिल चाहिए तो प्लीज़ कमेंट करो, मेरा भी दिल खुश होगा। और इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.